Namaskar, मेरा नाम है अमित, स्वागत है आपका इस चैनल पर। ऑफेंस, क्राइम, अपराध, इन्फ्रैक्शन, मैल्फिसेंस, सिन, ये सभी अपराध के अलग-अलग नाम हैं, सिनोनिम्स हैं। अपराध ऐसे होते हैं जिन्हें या तो इंटेंशनली किया जाता है या कभी-कभी कुछ परिस्थितियां ऐसी आ जाती है कि अचानक कुछ ऐसे काम हो जाते हैं जो करते वक्त तो ये पता नहीं होता कि वो अपराध है, लेकिन इंडियन लॉज द्वारा उन्हें अपराध डिक्लेयर किया हुआ होता है। आज की इस टॉपिक में हम बात करेंगे उन अपराधों के बारे में जिन्हें compromise के द्वारा ख़त्म किया जा सकता है, समाप्त किया जा सकता है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो please do subscribe the channel and hit the bell icon, ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए compromise के आधार पर Criminal केस को ख़त्म करने की प्रक्रिया, प्रोसेस और कानून को समझने और जानने का प्रयास करते हैं। Criminal procedure code के Section 320 में उन ऑफेंसेस की लिस्ट है जिन्हें compromise के आधार पर समाप्त किया जा सकता है, रद्द करवाया जा सकता है। इस सेक्शन में ऑफेंसेस की दो अलग-अलग लिस्ट हैं। पहली लिस्ट में वो ऑफेंसेस हैं जिनमें compromise करने के लिए कोर्ट की प्रायर परमिशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। Second List में वो ऑफेंसेस हैं जिसमें compromise करने के लिए कोर्ट की प्रायर परमिशन की रिक्वायरमेंट होती है। सबसे पहले हम First List के ऑफेंसेस को देखते हैं। इसमें लगभग 43 ऑफेंसेस ऐसे हैं जिन्हें compromise के जरिए खत्म किया जा सकता है। For example section 323 voluntary causing hurt, इसमें यदि किसी व्यक्ति को कोई साधारण क्षति पहुंचाई जाती है, साधारण चोट पहुंचाई जाती है, फॉर एग्जाम्पल एक आदमी ने किन्हीं दो व्यक्तियों को थप्पड़ मार दिया जिससे उन्हें साधारण चोट आई, तो ऐसे ऑफेंस 323 के अंतर्गत आते हैं जिसमें एक साल तक की सजा का प्रावधान है। ऐसे ऑफेंस को compromise करने के लिए जिस व्यक्ति ने थप्पड़ मारी है, यानी जो एक्यूज है, उसे उन दोनों व्यक्तियों जिनकी थप्पड़ मारी है उनसे compromise करना होगा और उन दोनों व्यक्तियों से compromise करने से उसके खिलाफ जो Criminal केस है वो खत्म हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। Section 379 थेफ्ट, यदि कोई एक्यूज चोरी करता है और ऐसी स्थिति में यदि जिस व्यक्ति के यहाँ उसने चोरी की है या जिस व्यक्ति की प्रॉपर्टी को उसने चुराया है यदि उससे compromise हो जाता है तो ऐसी स्थिति में चोरी के अपराध को भी समाप्त किया जा सकता है। Section 411 आईपीसी, चोरी की किसी संपत्ति को ये जानते हुए खरीदना या अपने पास रखना या उसका पोजीशन प्राप्त करना कि वो चोरी की है, ऐसे ऑफेंस को उस व्यक्ति से राजीनामा करके खत्म किया जा सकता है जिसकी वो प्रॉपर्टी है। Section 417 चीटिंग, इस ऑफेंस को भी compromise के जरिए समाप्त किया जा सकता है, खत्म किया जा सकता है। इसमें compromise उस व्यक्ति से करना होता है जिसके साथ चीटिंग की गई है।
Section 448 IPC house trespass, इस ऑफेंस को भी compromise के जरिए ख़त्म किया जा सकता है। इसमें compromise उस व्यक्ति से करना होता है जिसके पोजीशन में वो प्रॉपर्टी हो जिस वक्त उस पर ट्रेसपास किया गया हो। आपको स्क्रीन पर जो लिस्ट नज़र आ रही है ये उन सभी ऑफेंसेस की लिस्ट है जिसमें एक्यूज और विक्टिम आपस में compromise कर सकते हैं और इस compromise के आधार पर केस को समाप्त कर सकते हैं, रद्द करवा सकते हैं। तो चलिए इन सभी ऑफेंसेस की जो लिस्ट है उसमें जो ऑफेंसेस दिए गए हैं उन पर नज़र डाल लेते हैं। सेक्शन 298, इस अपराध के अंतर्गत ऐसे किसी वर्ड का यूज़ करना या इस इंटेंशन से यूज़ करना जिससे किसी व्यक्ति की रिलीजियस फीलिंग्स को कुछ हर्ट पहुंचता है, तो ऐसी स्थिति में इस अपराध को वह व्यक्ति कंपाउंड कर सकता है जिसे ऐसा हर्ट हुआ है। इसी प्रकार सेक्शन 334 जिसके अंतर्गत आता है voluntary causing hurt on provocation, इस तरह के अपराध में भी वो व्यक्ति compromise कर सकता है जिसे इस तरह का हर्ट हुआ हो। Section 335 of IPC voluntary causing grievous hurt on grave and sudden provocation, इस तरह के अपराध में भी वही व्यक्ति compromise कर सकता है जिसे इस तरह का हर्ट कॉज हुआ हो। Wrongfully confining a person for 10 days और मोर, ये पनिशेबल है सेक्शन 344 आईपीसी में। इसमें भी वही व्यक्ति compromise कर सकता है जिसे इस तरह कन्फाइन किया गया हो। Section 343 of IPC wrongfully confining a person for 3 days और मोर, इस तरह के अपराध को भी वही व्यक्ति कंपाउंड कर सकता है जिसे इस तरह कन्फाइन किया गया हो। सेक्शन 346 आईपीसी देख लेते हैं। इस सेक्शन में वो अपराध आते हैं जिसमें किसी पर्सन को रॉन्गफुल कन्फाइन किया गया हो सीक्रेट पोजीशन में। इस तरह के अपराध में भी वही व्यक्ति compromise कर सकता है जिसे इस तरह कन्फाइन किया गया हो। सेक्शन 352, 355 एंड 358 आईपीसी, इसमें वो अपराध आते हैं जिसमें असॉल्ट या क्रिमिनल फोर्स का यूज़ किया गया हो। इस तरह के अपराधों को वह व्यक्ति compromise के द्वारा समाप्त कर सकता है जिस पर इस तरह का असॉल्ट किया गया हो या क्रिमिनल फोर्स का यूज़ किया गया हो। Section 403 IPC dishonest misappropriation of property, इस तरह के अपराध को उस व्यक्ति से राजीनामा करके समाप्त किया जा सकता है जिसकी प्रॉपर्टी को इस तरह से मिस अप्रोप्रिएट किया गया हो। सेक्शन 407 आईपीसी, इसके अंतर्गत वो अपराध आते हैं जो क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट से संबंधित होते हैं, जिसमें criminal of breach of trust किसी कैरियर या वारफिंगर द्वारा किया जाता है। इस तरह के अपराधों को उस प्रॉपर्टी के जो ओनर है उसके साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है या जिस व्यक्ति की प्रॉपर्टी के साथ ब्रीच हुआ है उसके साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है। Section 414 IPC assisting in the concealment और disposal of stolen property knowing it to be stolen, इस तरह के अपराध को उस व्यक्ति के साथ compromise किया जा सकता है जिसकी की प्रॉपर्टी चुराई गई है। Section 419 IPC cheating by personation, इसमें compromise उस व्यक्ति के साथ किया जाता है जिसे इस तरह से चीट किया गया हो। Section 421 IPC fraudulent removal और concealment of property to prevent distribution among creditors, इस तरह के ऑफेंसेस में उन क्रेडिटर्स के साथ compromise करके इस तरह के केसेस को समाप्त किया जा सकता है। Section 422 IPC, fraudulent preventing from being made available for his creditors a debt or demand due to the offender. इस तरह के केसेस में भी जो क्रेडिटर्स हैं जिसको इस तरह अफेक्ट हुआ है, जिस पे इस तरह का प्रभाव पड़ा है, उनके साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है। Section 423 IPC, fraudulent execution of deed of transfer containing false statement of consideration. इस तरह के अपराध को जिस पर्सन को इस तरह अफेक्ट हुआ है उसके साथ compromise करके ख़त्म किया जा सकता है। Section 424 IPC, fraudulent removal और कंसीलमेंट ऑफ प्रॉपर्टी। इस तरह के अपराध को भी वह व्यक्ति जो इससे प्रभावित हुआ है उससे compromise करके समाप्त किया जा सकता है। Section 426 and 427 of IPC, in sections में वो अपराध आते हैं जो मिसचीफ से जुड़े होते हैं, जहां पर कि मिसचीफ से किसी व्यक्ति को लॉस होता है और ऐसा लॉस किसी प्राइवेट पर्सन को होता है। यहाँ पर compromise उस व्यक्ति से किया जा सकता है जिसे इस तरह का लॉस या डैमेज कॉज हुआ है। Section 428 IPC, mischief by killing और मेमिंग एनिमल। इस तरह के ऑफेंसेस को उस एनिमल के ओनर के साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है या रद्द किया जा सकता है। Section 429 IPC, mischief by killing और मेमिंग कैटल। इस तरह के ऑफेंसेस में कैटल के ओनर के साथ compromise किया जा सकता है। Section 430 IPC, mischief by injury to works of irrigation by wrongfully diverting water when the only loss or damage caused is loss or damage to private person. इस तरह के ऑफेंसेस को उस पर्सन के साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है जिसे इस तरह का लॉस या डैमेज कॉज हुआ हो। Section 451 IPC, house trespass to commit an offence other than theft punishable with imprisonment. इस तरह के ऑफेंसेस को उस व्यक्ति के साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है जिसके पोजीशन में वो हाउस हो जिस पर ट्रेसपास किया गया है, जिसके अंदर अतिक्रमण किया गया है। Section 482 IPC, using a false trade or property mark. इस तरह के ऑफेंसेस को उस व्यक्ति के साथ compromise करके खत्म किया जा सकता है जिसे इस तरह का ट्रेडमार्क या प्रॉपर्टी मार्क यूज करने से इंजरी हुई हो या किसी तरह का नुकसान पहुंचा हो। Section 483 IPC, counterfeiting a trade or property mark used by another. इस तरह के ऑफेंसेज में जिस व्यक्ति को इस तरह का नुकसान पहुंचा है, इंजरी कॉज हुई है, उससे compromise करके मैटर को क्लोज किया जा सकता है। Section 486 IPC, knowingly selling or exposing or possessing for sale or for manufacturing purpose goods marked with a counterfeit property mark. इस तरह के ऑफेंसेज में भी जिस व्यक्ति को इस तरह से यूज़ करने से कॉज हुआ है, इंजरी हुई है, डैमेज हुआ है, उसके साथ compromise करके इस तरह के क्रिमिनल ऑफेंसेस को ख़त्म किया जा सकता है।
Section 491 IPC criminal breach of contract of service, इस तरह के ऑफेंसेस को उस व्यक्ति के साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है जिसके साथ ऑफेंडर ने compromise किया था। Section 491 IPC criminal breach of contract of service, इस तरह के ऑफेंसेस को उस व्यक्ति के साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है जिसके साथ ऑफेंडर ने इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट किया था। Section 497 आईपीसी एडल्ट्री, इस ऑफेंस को सुप्रीम कोर्ट द्वारा रूल बुक से हटा दिया गया है, स्ट्रक डाउन कर दिया गया है। Section 498 IPC enticing or taking away or detaining with criminal intent a married women, इस तरह के ऑफेंसेस को उस वुमेन के हस्बैंड या उस वुमेन के साथ compromise करके खत्म किया जा सकता है। Section 500 IPC defamation, except such cases as are specified against section 500 of the Indian Penal Code in column 1 of the table under subsection 2। इस तरह के ऑफेंसेस में भी उस व्यक्ति के साथ compromise करके केस को खत्म किया जा सकता है जिसके साथ डिफेमेशन किया गया है। Section 501 IPC printing or engraving matter knowing it to be defamatory, इसे भी उस व्यक्ति के साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है जिसे इस तरह से डिफेम किया गया हो। Section 502 IPC sale of printed or engraved substance containing defamatory matter knowing it to contain such matter, इस तरह के ऑफेंसेस को भी उस पर्सन के साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है जिसे इस तरह से डिफेम किया गया हो। Section 504 IPC insult intended to provoke a breach of the peace, इसे उस व्यक्ति के साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है जिसकी की इंसल्ट की गई हो। Section 506 IPC criminal intimidation, इसे उस व्यक्ति के साथ compromise करके समाप्त किया जा सकता है जिसे इस प्रकार से इंटिमिडेटेड किया गया हो। Section 500 IPC inducing a person to believe himself an object of divine displeasure, इसे भी इस तरह के व्यक्ति के साथ जिसे इंड्यूस किया गया है compromise करके समाप्त किया जा सकता है। ऑफेंस चाहे वो किसी एक व्यक्ति के खिलाफ किया हो, लेकिन इंडियन लॉ में ये माना जाता है कि ऑफेंस पूरे समाज के खिलाफ किया जाता है। Section 320 में जो Second List है उसमें उन ऑफेंसेस की लिस्ट है जिन्हें compromise के जरिए खत्म तो किया जा सकता है, लेकिन उसके लिए पहले कोर्ट की परमिशन रिक्वायर्ड होती है। इस लिस्ट में जो ऑफेंस है उन्हें हम एक एक करके देखेंगे। आपको स्क्रीन पे जो लिस्ट नजर आ रही है इसमें वो ऑफेंसेज हैं जो Second List में दिए गए हैं। तो चलिए इन ऑफेंसेस को वन बाय वन देखते हैं। Section 312 IPC causing miscarriage, इसमें उस वुमेन से compromise करना होता है जिसके मिसकैरिएज कॉज हुआ है। Section 325 voluntary causing grievous hurt, इसमें उस पर्सन से compromise करना होता है जिसे इस तरह का हर्ट कॉज हुआ है। Section 337 causing hurt by doing an act so rashly and negligently as to endanger human life or the personal safety of others, इसमें भी उसी व्यक्ति से compromise किया जा सकता है जिसे इस तरह का हर्ट कॉज हुआ हो।
Section 338, causing grievous hurt by doing an act so rashly and negligently as to endanger human life for the personal safety of others, इसमें भी उसी व्यक्ति से compromise किया जा सकता है जिसे इस तरह का हर्ट कॉज हुआ है। Section 357 IPC, assault or criminal force in attempting wrongfully to confine a person, इसमें उस व्यक्ति से compromise किया जा सकता है जिसे असॉल्ट किया गया है या जिसे पर इस तरह का फोर्स यूज किया गया है। Section 381 IPC, theft by clerk or servant of property in possession of master, इसमें उस व्यक्ति से compromise किया जा सकता है जो उस प्रॉपर्टी का ओनर हो जिसकी प्रॉपर्टी चुराई गई है। Section 406 IPC, criminal breach of trust, इसे उस व्यक्ति से compromise करके खत्म किया जा सकता है जो उस प्रॉपर्टी का ओनर हो जिसके संबंध में इस तरह का ब्रीच किया गया है। Section 408 IPC, criminal breach of trust by a clerk or servant, इसे उस व्यक्ति से compromise करके खत्म किया जा सकता है जो उस प्रॉपर्टी का ओनर हो जिसके संबंध में ऐसा ब्रीच किया गया है। Section 418 IPC, cheating a person whose interest the offender was bound either by law or by legal contract to protect, इसे उस व्यक्ति से compromise करके खत्म किया जा सकता है जिसे कि इस तरह से चीट किया गया है। Section 420 cheating, cheating and dishonestly inducing delivery of property or the making, alteration or destruction of a valuable security, इसे उस व्यक्ति से compromise करके खत्म किया जा सकता है जिसके साथ चीटिंग की गई है। Section 494 IPC, marrying again during the life time of a husband or wife, इसे उस व्यक्ति से compromise करके खत्म किया जा सकता है। जैसे यदि हस्बैंड ने शादी की है तो वाइफ से compromise करके खत्म किया जा सकता है, वाइफ ने शादी की है तो हस्बैंड से compromise करके खत्म किया जा सकता है। Section 500 IPC, defamation against the president or vice president or the governor of a state or the administrator of a union territory or a minister in respect of his public functions when instituted upon a complaint made by the public prosecutor, इसमें उस व्यक्ति से compromise करके खत्म किया जा सकता है जिसे इस प्रकार से डिफेम किया गया हो। Section 509 IPC, uttering words or sounds or making gestures or exhibiting any object intending to insult the modesty of a woman or intruding upon the privacy of a woman, इसे उस वुमेन के साथ compromise करके जिसे इस तरह से इंटेंड किया गया है, इंसल्ट किया गया है या उसकी प्राइवेसी को डिस्टर्ब किया गया है, compromise करके ख़त्म किया जा सकता है। इन दोनों लिस्ट में जो ऑफेंसेस दिए गए हैं उन्हें compromise के जरिए ख़त्म किया जा सकता है, समाप्त किया जा सकता है। लेकिन यदि वह व्यक्ति जिसके साथ अपराध कमिट हुआ है, यदि उसकी उम्र 18 वर्ष से कम है या वो पागल है, लुनेटिक है, जड़ है, इडियट है, ऐसी स्थिति में वो compromise करने के लिए कैपेबल नहीं माना जाता है। ऐसी परिस्थिति में उस व्यक्ति की ओर से वो व्यक्ति compromise कर सकता है जो उसकी ओर से कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कैपेबल होता है। वह व्यक्ति जिसके साथ अपराध कमिट हुआ है यानी Victim, यदि उसकी डेथ हो गई है तो ऐसी स्थिति में उसकी ओर से उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव यानी विधिक प्रतिनिधि भी compromise कर सकते हैं और ऐसे compromise के आधार पर केस को समाप्त कराया जा सकता है। यदि किसी एक्यूज की ट्रायल चल रही है या उसे सजा हो चुकी है और उसका केस अपील में पेंडिंग है या रिवीजन में पेंडिंग है और इस दौरान compromise हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में भी compromise के जरिए उस ट्रायल को, उस अपील को या रिवीजन को रद्द कराया जा सकता है, क्वैश कराया जा सकता है। कुछ ऐसे ऑफेंसेस भी होते हैं जहां पे यदि पहले से किसी केस में कन्विक्शन हो चुका है और उस अपराध को दोबारा कमिट करते हैं या कोई ऐसा अन्य अपराध कमिट करते हैं जिससे उसके अंदर कोई स्पेशल सजा का प्रावधान है क्योंकि पहले कन्विक्ट हो चुका है, ऐसी स्थिति में ऐसे ऑफेंसेस में compromise नहीं हो सकता है, वो परमिसिबल नहीं है। Compromise के आधार पर जो केस खत्म होता है उसमें ये माना जाता है कि एक्यूज का एक्विटल हो गया है। तो आज के इस टॉपिक को यहीं खत्म करते हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। यतो धर्मस्ततो जय है।